अब नमस्कार दोस्तों मैं प्राची संस्क्रते आयस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत स्वागत करते हूं टारगेट प्रिलिम्स करेंट अफे और बीश्टों न्यूजपेपर इस प्रिग्राम के तहट हम न्यूजपेपर के आर्टिकल्स पर जो आपके प्रिलिम को सौल कर पा रहे हैं आज की वीडियो में काफी अच्छे प्रश्णों को हमने रखा है ट्राइ कीज़ेगा हरे प्रश्ण को सौल करने का आंसर तुम्हें आपको बता ही देती हूं तो आईए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते आज का वीडियो वीडियो में सबसे पहले जानते हैं कि हम कौन से पाँच टॉपिक को कवर करने वाले हैं सबसे पहले देखिए दा हिंदु में कर टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट के तहत एक बहुत अच्छा आर्टिकल आया था कि जो आक्टिक है उसका तापमान बढ़ रहा है और उसमें भारत पर इसका क्या एफेक बाड़ थी और मॉन्सून जो है या तो लेट आ रहा है या तो लेट जा रहा है यह जो सारी चीजे इन पर क्या-क्या फैक्टर्स प्रभाव डालते हैं यह आपके एक्जाम में पूछे जाने वाले एक थीम बन सकती है हाला कि मैंने जो आर्टिकल आपको तयार कराया है य चलिए सेकंड टॉपिक देखते हैं आप लगाता न्यूस में पढ़ रहे होंगे कि चीन का एक जहाज जो है श्री लंका में हम बन टोटा पोट पर आ रहा है काफे दिन से लगाता न्यूस में था मैंना को कहा था कई बार हम केवल उन खबरों को लेते हैं जब विक्सित हो श्री लंका और चीन यह जो एक आप कह सकते हैं त्रिकोंड बनता है इनके आपसी संबंदों पर किस से क्या प्रभाव पड़ता है इन सब को प्रपेर कर लेजेगा चीन हमेशा सही न्यूस में रहता है भारत के संदर में लेकिन हाली में दो घटना है ताइवान वाला यह देखिए जो रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग है उनके द्वारा हाली में सेना को सुपूर्द किये गए है सेना को जो दिये गए सिस्टम से यह क्या है क्या इनका आप कह सकते है उपयोगीता रहे कि इसके बारे में हम पढ़ेंगे इस पर बहुत अच्छा क्वेश्चन ह यह टॉपिक रहे गा इंडियन एक्सप्रस में एक्सप्लीन वाली स्रीच वर स्कोले कि छोटा सा आर्टिकल आया था तो बायो इंजीनियर कॉण्या क्या है इसका क्या उप्योग हूआ यह प्योग क्या है यह हम इस टॉपिक के माधियम से पढ़ेंगे एंदिन फिफ्थ इस टॉपिक हमारा प्योड ली प्रेलिम्स के पॉइंट फिस इंपोर्टेंट है पालन वन थाउजन रास्ति अभ्यान और पालन पैरेंटिंग आप हाले में इस अभ्यान को लांच किया गया है तो यह क्या है किसको यह टारगेट करता है इसको जो हम देखेंगे इसके अल में देखें हुआ क्या है जो फिनलेंड का मोसम विज्ञान संस्थान है उसके शोद करताओने कम्मुनिकेशन अर्ट एंड एंवार्मेंट जॉर्णल में एक अध्यन जो है प्रकाशित किया है इस अध्यन में यह बताया जा रहा है कि जो प्रत्वी है ठीक है उसके अन्य ह प्रत्वी का जो तापमान बढ़ रहा है उसके कम्पारिजन में आक्टिक में जादा प्रभाव देखने को क्यों मिल रहा है और इसके विश्व पर और स्पेसेफिकली भारत पर क्या प्रभाव पढ़ेंगे यह एक सूचने समझने का विश्य हो जाता है सही बात है अब द जो duy सिल जादा जल अए जो बेट मिलती था है तो तो तहरों पिंगल तो एसे ना सिर्व की ल reviews पते चलता है कि इसे समूद्र का जल स्थर भी बढ़ता है बाई जादा पानी मैल्ट होके में पहूंच जाएगा तो मतलब तो तो से समी पर परढ़ल्ट जाएगा तो इ तो यह प्रभाव पढ़ता है नदियों में अगर पानी जादा आएगा तो बाड की एक संभाव नहीं हो सकती है और जितनी जादा बर्फ देखें मेल्ट होती जाती है उतना जादा अल्बीडो का जो एफेक्ट है वो कम होता जाता है तो उसकी वज़े से और जादा गर्मी अवसोशित जो है चीजे कर पाती है यह जो लाइन मैंने अभी बोदी अल्बीडो वाली आप शयद नहीं समझ पाए होंगे इसको मैं डिटील में बताऊंगे जैसे जैसे हम अपने टॉपिक को पढ़ेंगे तो देखिए क्या है धूर्वय प्रवधन पोलर अम्प्लिफि देखिए कि जब जलवायू परिवर्दन हो रहा हो और धूर्वय चेतर है उसमें घ्रीणास संकेंद्रन की वजह से विश्व के सीष हिस्से उनके तुलनामे धूर्व पर अत्यादिक जो ताप्य परिवर्दन होता है इसी परइगतनों को धूर्वय परिवर्दन कहते हैं भाई ये जो पॉलर पे ही ज़ादा चीज़े देखने को आपको मिल रहे हैं बाकी के बजाए यही धूर्वे परिवर्धन है छीग बात है इसके बाद देखिए जो हिम अलबीडो प्रतिकरिया है हास दर प्रतिकरिया है जिल वास्प प्रतिकरिया है समुन्दरी ताप प्रफभी का ऑवरल टैंपरेचर बहुतSt GRA जिसकी वज़े से क्योंकि धुर्वों पे हमें पता चला जादा फर्क पढ़ रहा है जिसकी वज़े से बर्फ पिंगल रही है तो मतलब जो वाइट वाला एरिया था वह कम हो रहा है और बर्फ अगर पिंगल रही हो एक दम सतय की जो मिट्टी थी वह दिखने लग जाए जि करना शुरू कर दिया है क्यों क्योंकि आपका अलवीडियो कम हो गया है तो इसकी वज़े से क्या होगा और तेजी से बर्फ पिंगलेगी तो यह क्या है एक गुनक परभाव छोड़ता है इसके बाद दूसरा क्या है हासदर प्रतिकिरिया लाप्स रेट यह होता क्या है आ पर दो पर प्रभाव पढ़ रहा है तो उचाईयों पर हमारे माउंटेंस वहां पर बर्फ थी वह पहले जबी रहती थे क्यों कि जैसे जैसे उचाई बढ़ेगी तापमान कम होगा लेकिन अब क्या है लाप्स रेट पर पर पढ़ रहा है तो अगें बर्फ जादा पिंग स्थाना नतिर्या के न करें था कहा इसमारा यू अरश्त लेखर है कि तापमान था यू सथाना ये औल हो नो भू मद्य इसमें जाधा गर्मी रहने हैं हुए सुर्य की सेधी कर गर्म l तो इसी वज़े से जो समुदर का तापमान भी था वो भी रहता था लेकिन अब जो समुदर का तापमान बढ़ता हुआ ये धिरे धिरे पोलर के तरफ भी ट्रांसफर हो रहा है गर्मी जादा हो रही है तो इस चीज का भी फरक पड़ता है तो इस आर सम फैक्टर्स जिनको याद रख सकते हैं जो इस गर्मी के प्रभाव को और ज्यादा बढ़ा रहे हैं तो देखे क्या कहा रहा है जब समुदरी बर्फ पिंगलती है तो आक्टिक मासागर सूरे का अधिक विकिरन अवसोशित करता है जिससे विस्तार में बदलावा रहा है धूर्वे विस्तार क अधियान यह बताते हैं कि जो आइस का अलबीटो है जो लैप्स रेट है इसकी वज़े से 40 फीस्ती और 15 यानिके 15 फीस्ती धूर्वे विस्तार हो रहा है धूर्वे परवधन पे अलबीटो का और लैप्स का इन दोनों का बहुत जादा फर्क पढ़ रहा है ठीक है यह जो परिवर्तन है इस बात को प्लीज ध्यान अख लिजेगा प्रेलियम्स की स्टेटमेंट के रूप में आ सकते हैं दक्षणी अक्षांश के तुलना में उत्तरी अक्षांशों पर अधिक स्पस्ट होते हैं जिसे आक्टिक परवधन के रूप से कहते हैं चेक तो आपका पोल तो इसके क्या परिणाम है ये भी पता हो तो समुंदरी बर्फ की पुरानी और जो मूटी चादरे थी उनकी स्थान पर नई और पतली बर्फ की चादरे आ रही है जो कि जादा जल्दी पिंगल सकती है तिक है जिनका अल्बीडो भी उतना जादा नहीं है देखिए ग्रीन इसका मतलब 2019 में समुंदर के स्थर में डेड़ मीटर बढ़ने के पीछे यही एक मात्र कारण रहा था इतने जादा बर्फ पिंगली के समुंदर का स्थर डेड़ मीटर बढ़िया अगीन इट्स हूज राइड अगर देखिए ग्रेंड लेंड के बर्फ की चादरे पूरी मीटर उपर उठ सकता है यानि जो प्रमुक तटिये शहर है द्वीप ये देश हैं वो इसकी चपेट में आ जाएंगा इनका अस्तित्व ही समाप्त हो जाएगा तो आइलेंड कंट्रीज को जादा चिंदा की बात है साथ मीटर बहुत होता है राइट चलिए अब हम जादो आते हैं आठीड के दूसरे हिस्से पर पहला हिस्सा था उनने कवर कर लिया दूसरा हिस्सा क्या रट पर बन् मांसून का उत्राद मांसून का उत्राद मांसून का उत्राद मांसून का जब एंड वाला टाइम रहता है यानिके सितंबर ऑक्टूबर इसमें भारी बरिश साथ देखी गई पहले क्या होता था मौनसून के स्टर्टिंग में मौनसून के मिड में हमें बारिश जादा देख प्राप में वाश्पकरण की दरबड़ी की दरबड़ी मतलब क्या होआ नमी बढ़ी है हावा में हुथा चुछ बारी बरफ कम होते जा रही है तो देखे भारी बर्सात का सावना कुछ इलाकों को करना पड़ा फिर यह कह रहा है जो वैश्विक मोसम संस्थान है उनकी एक रिपोर्ट के कहती है कि भारतिय तटो पर जो समुंदर इस्तर है इसमें ओसत वैश्विक इस्तर की तुल्ला में तीजी से व्रद्धी हो रही है भारत के समुंदरी तटो प पिंगलना अब मेंस पर प्रशन आ जाए कि आक्टिक के जो मोटी चाद्रे थी बर्फ की क्योंकि वो पिंगल रही है उनकी जगा नहीं बर्फ की चाद्रे आ रही है और भारत का समुंदर इस्तर बढ़ रहा है इनके बीच क्या करनेक्शन है याप बताईए तो आपने यह जो कॉंटेंट बढ़ा है इसका आंसर देना है समझ गे चालिए बहुत बढ़िया आम हम इस पर प्रशन देख लेते हैं आप तो इंटेलिजेंट है एक दूम अच्छे से आप समझ आते हैं तो मुझे आपको पढ़ाते हैं इसलिए खुशी भीवद होती है तो चालिए प्रत्वे के अन्य हिस्सों के तुलना में आक्टिक के तापमान में चार गोना अधिक व्रद्धी हुई है तो इस स्टीटमेंट को ध्यान में रखते वे यह कुछ कथन दिये गए हैं इन पे आपको विचार करना है पहला क्या है कि आक्टिक में पर्माफोर्स्ट जो है य जिसकी वज़े से कार्बन और मीथेन का वातावरन में उत्सोरजर अधिक हो रहा है पहले तो इस प्रशन को हल करने के लिए हमें पर्माफोर्स्ट क्या होता है वह पता हो देखे वह विट्टी जिसमें दो साल या दो साल से अधिक लगाता है जमी हुई वस्था में हो जाती है गलोबर वामिंग के लिए जिम्मेदार है तो अग्टिक का अगर पर्माफोर्स यह पिंखले तो भी गलोबर वामिंग पर फर्क पड़ेगा यह कनेक्शन है ठीक है अब आप मुझे बताइए अगर आक्टिक में पर्माफोर्स बदल रहा है जिसकी वज़े से गय कि विक्रण का अवसोशन अधिक हो रहा है अलबीडो आपने पढ़ लिया है अलबीडो बढ़ने का मतलब अच्छा हो रहा है तो जादा बर्फ है जादा वाइट है जादा रिफ्लेक्शन है तो क्या अवसोशन जादा होगा नहीं अलबीडो घटेगा अगर तो रिफ्लेक् लगप चाहु नेक्स टॉपेक कर चेन का रात के काम जानता है इसकी अगर कौछिट fresh फी तकम बश्ली टॉस्य सकी तर्वेकर पात करें छाहिंने सर्फ, ते शुट में घ्राय काrav. ने जानता है। टॉस्सकी की टॉस्टेख गाता किर्च। अगर तो इसको बैलस्टिक मिसाइल और उप्विग्राय निगरानी जहाज के रूप में जारा जाता है इसलिए चिंता का विष्चे भी है नाम क्या है युवान वांग फाइफ तो देखिए यह क्या है एक उच्य प्रोद्दोगी की वाला अनुसंदान जहाज है और श्री लंका क जो दक्षणी बंदरगा है हमबंड़ोटा वा पर पहुचा है देखिए पहले जब यह आ रहा था तो भारत के साल बाच्चेत हुई श्री लंका के अधिकारियों से और उन्हें बेसिकली पोमिशन देने से डिले कर दिया लेकिन बाद में चीन के दबाब के सामने वह जु जुग गया है तो बाद में चीन के दबाब के सामने वह जुग गया उन्होंने परमिशन दे दी चीन जबरस्ती लेली वी डोट नो लेकिन आप फाइनली जो है आ चुका है ठीक है और भारत की तरफ से स्थित्में दिया गया है जैसा वह हमीशा देते हैं कि हमारी तरफ से स्थिती को बारी की से देखा जा रहा है हम स्टडी गर रहे हैं कि लएक क्या हो रहा है ठीक है अब देखे चिंता ये बात क्यू है क्योंकि जो हमन टोटा पर जब यह जहाज आ जाता है तो यह भारतिय समुंद्र टटके एक सो साट किलोमेटर जितना करीब आ जाता है इतन सेना रक्षा कवच को भेदने संबंदी डैटा को जमा कर सकता है हमारी नो सेना की किस तरह किस्तिती है किस तरह से हम उसको काम करते हैं समुंद्र टल की अलग प्रकार से क्विशीश प्रकार के मैपिंग के जड़िए वो डैटा ये क्लेक्ट करनेंगों इस डैटा के पेस यह क्या कर सकते हैं हमारा जो एक सुरक्ष्य पारिश है इसको भेच सकते हैं आहिए पहले इस जहाज के बारे में जान लेते यूवंग वंग फाइख सभसे को जिस जिंगा पर जिहाज पुचा है वहां से वह भारत की कििसी भी बैलस्टिक मिसल को ट्रेस्ट कर कर सकता है जिसका टेस्ट से इनाओ के दौरा किया जाएगा जिसको भी हम टेस्ट करेंगे यह जो है इसको ट्रैक कर सकते है यह बेसिकली युवांग वांग श्रंखला की तीसरी पीडी का पोत है जो 2007 से काम कर रहा है वजन की बात करें तो 30,000 तन है 409 सैनिको का क्रू आसानी से इस पर आ सकता है यह ना सिर्फ सैटलाइट को ट्राक कर सकता है बलकि हमारी जो अंतर महादीव पे इंटर कॉंटिनेंटर बैलस्टिक मिसाइल है उनको भी ट्रैक करने की छमता इसके पास है और यह जो जहाज है इसके बारे में जाना जाता है कि यह जहां खुद खड़ साहता होता है वहां से 750 swinging fire के दाईरे में जो है चीजों को देख सकता है मानिटर कर सकता है तो क्या लिखा ह university sehe तो जहाल्च के बारे में पढ़ लिया जहाजन मीड़ा है कहां है हंब हन्तोटा बंदर गाः श्री लंका ये का मकला की में केना चीह व्याथ को सुपर्षब के लिगूरं तो तो सिस्ट की व्यूंहे यहां से बनेगा तो चलिए आप देखिए हम्मंडोटा दुनिया का अक्तियादिक वेस्ट वेस्ट शिपिंग रूट है उसके बहुत नजदी है जिसके वज़ेसे इसके बहुत रणनीतिक स्थिति है हम्मंडोटा इंटरनेशनल पोर्ट समू बेसिकली यहां पर श्री लंका वैसे भी दबाव में है क्योंकि जो श्री लंका की सरकार है उसने चीन मर्चिंट पोर्ट होल्डिंग्स के द्वारा मिलकर एक सारजनिक मिझी भागीदारी की रननीति से इसको विकास किया है तो एक बात यह भी कही जाती है कि अगर वो चीन को रोकेंगे तो चीन की तरफ अगर वो उनको प्रेश्राइज करेंगे कि हम आपको परमिशन तो चीन वापस पैसा मान सकता है और आतिक संकत में वसे श्री लंका को कर सबसे जादा किसी चीज़ के जुरूरत है तो वो पैसा है तो ठीक है तो पैसा सिर्फ व्यक्तिकत तो परिशान नहीं करता है नेशन और इसका दक्षनी जो है पोड़ आपका हमबन टोटा है तो भारत से वैसे भी इसकी दूरी बहुत कम हो जाती है तो चीन जो कि यहां पर जो डायक्त यहां पर समुदर से निगरानी नहीं कर सकते वह यहां आके लेकिन यहां से तो निगरानी कर सकते है इसलिए जिसके बाद चीन ने 2006 से 19 के बीच में श्री लंका की बुन्यादे धाचा परियोजनौ में करीब बारा अलब डॉलर का निवेश भी किया है तो जिसके पास बारा अलब डॉलर दे दिये गए हो क्या वह आपके सामने कुछ बोल पाएगा नहीं ठीक है तो चीन और श्री ल बीच बिलियन डॉलर की लाइन ओफ क्रेडिट भी हमने दिया है उनको अभी हाली में जो है तीन शाह दिन पहले की न्यूसे श्री लंका को ड्रोणिया हवाई जहाच भी भारत नी एज़िए है जो इस देश में तसकरी से समंधित या पिर अन्य समुद्रित चुनोतिया है उन से निपटने में क्या है मदद करेगा तो ऐसा नहीं है कि हम हाथ खड़े किये हुए है हम भी हेल्प कर रहे हैं बट पैसों के मामले में चीन बहुत जादा मतलब वेटेज रखता है चीक है तो आगे देखते है क्या डवलोप्मेंट इस न्यूस में होती है बट फोर न सबसे बड़ा है तो इसको ध्यार में रखिएगा तो कुछ स्टीजमेंट आपको दी गई है कह रहा है पिछले दश्यक में भारत श्री लंका व्यापार मूल्य में लगातार क्या है व्रधी हुई है दूसरा कह रहा है कपड़ा और कपड़े से निर्मित वस्तुए भारत पचले पांच वर्षों में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागेदार देश रहा है तो उन्हों ने किया है भारत श्रीलंका पूछ लिया है भारत बांग्ला देश पूछ लिया भारत और निपाल पूछ लिया तीन नेबरिंग कंट्रीज के बारे में तीन स्टीच्मेंट उन्हों ने दे दी हैं जो अगर आप लगाता है न्यूस्पेपर फोलो कर रहे होते या न्यूस्पेपर से रिलेटिट वीडियो देख रहे होते तो आप कर सकते थे तो इसको सॉल मंतरी ने भी सेना को सोपे हैं तो सबसे पहले F I N क्या है यह S A S परणाली इसका नाम क्या है यह पता हो फ्यूचर इंफिंट्री सोलजर एज एस सिस्टम चीक है बेसिकली जो थल सैनिक है उनके आधूनी की करण के लिए बनाया गया है और से सैनिक के कारेशम्टाव में क् जैसे यह S A S A S A S A Y S S A S A S A S A S A K PY LLN तॉनी के में क्या जया है है बहुत है यह सथे नाम क्या थे जिसक्ते ऋपाइट के ने इसके लिए रहे लिए में कुछ के बारे में आपको बता इस तोंगी जैसे पहला क्या है क्या कैसमे शामिल 1 ए 2 0 3 ए 6 राइफल है ृ जिसकी तक है जिसे रूस के साथ मिलकर हम अमेठी में बना रहे हैं फिर एफ इंसौसस में सैनिक का जो राइफल के ओपर एक खोलोग्राफिक लेंस दिया गया है जिससे दो सो मीटर तक की रेंज में जो टारगेट होगा उस पर सटीक निशाला लगाया जा सकता है हेलमेट पर ऐसे लगाये गए हैं जो अंधेरे में देखने में एक सैनिक को हेल्प करेंगे फिर जम जवान जो है बिना हातों का इस्तमाल के आपस में कॉम्निकेशन कर सके इसके लिए एडवांस कॉम्निकेशन सिस्टम भी मिला हुआ है तो इस सारी चीज़े जवान को दी जा रही है यह ब लगा दी चाते हैं गिरा दी जाती है तो यहां पर देखे निपुन माइन सबसे अच्छी बास सवदेश रूप से डिजाइन और विक्सित की गई एंटी क्रमिक मिसाइन है जिने डियार्डी ओने क्या का है सॉफ्ट टार्गेर ब्लास्ट म्यूनिशन तीक है यह जो घुस अच्छी को विक्सित किया गया है चीक बात है असान था नौ थर्ड वन लेंडिंग ग्राफ्ट असॉल्ट जो हमारी पगांग तसो झील है जहां पर चाइना के साथ हमारे काफी आपके सकते तनाव पूर्ण संबंद चल रहे हैं वहां पर जो वर्तमान में उपयो की जाने जो सीमी तच्छमता वाली नाओ है उनको परतिस्थापित करने के लिए इनको हम लेकर आए है तो कुछ इस तरह कि यह दिखती है तो अब आपको थोड़ा सा याद रहेगा चीक बात है तो जो LCA है वो गोवा इससे जो एक्वेरियस शिप्याड लिमिटेड है उसके द्व समय में जहिल के किसी भी एडिया में पहुंच सकती है एक टू-0-3 असॉल ट्राइफर अगें जिसकी त्री हंडेड मीटर है जिसको मुरूस के साथ मिलकर मेटी में बनाई जा रहा है वो सब इसमें है तो यह एक अलग से लाइन आ गए है वैल इसकी पिक्चर थोया आप ध पादन की छमता है निमने कथन के संदर में कुछ स्थीटमें दिये गए हैं पर आपको विचार करना है पहला है रक्षा मंत्रा लेने उज्योग द्वारा सवदेशी करन को बढ़ावा देने के लिए सुरजन पोर्टल को लॉंच किया है एक एक स्टेटमें सॉल करते वे च तरह के काम के लिए तो इसका नाम स्रजन हो सकता है है ना यास दिस इस इस राइट स्टीटमेंट स्रजन नाम से भी एक हिंट तो हमें मिलता ही है दूसरे स्टेटमें जो एकिकरत निर्देश्यत मिसाइल विकास कार्ये करम है अच्छा मैंने पहले शायद इंटीग्रेटि मिसाइल बोल दिया था लेकिन हमारा क्या है एकिकरत निर्देश्यत मिसाइल विकास कार्ये करम है इसके तहत भारत क्या कर रहा है पांच मिसाइलों को डेवलब कर रहा है और इन पांच मिसाइलों का विकास हो रहा है वह पांच विभिन देशों के साथ मिलकर किया जा रहा है बताइए अब कॉष्टण तीक्में देजिए क्याया क्या चैक्मेब सब्हु करेंम सब्हारत में मतलब भारत में डर्ट पा नैग क्या चैक्क करना रहे हैं थि का पंच below aye तयों धीम Neuroborige तो सवदेशी करन के थोड़े से विपरीत जाता है तो इस स्टेटमेंट गलत हो सकता है अगर आपको नहीं भी आता तब भी राइट इसके बाद देखिए ब्रहमोज सूपर सोनी क्रूज मिसायल का उतपादन पूर रूप से भारत दुआरा किया जा रहा है अब ब्रहमोज बाद में बेसिक नॉलिज आपको पता होने चाहिए कि अवल भारत के साथ मिलकर हम नहीं बना रहें रूस और भारत के साथ मिलकर बना रहें अगर आप में करनेट अपके पिछले वीडियो सुने हैं ध्यान से तो यह आपको याद होगा अगें इसी तरह प्रिशन आता है परेक्ष विदेशे निदेश उदारी करंण नीती के तहट रख्षा छेदर में से 74 परसेंट FDI की अनुमती है प्रेच अनुमती उपảiवार्य con तो यहां पर लिख दिया गया उदारी करन नीती तो उदारी करन का मतलब तो सरकारी दखल कम होता है ना तो क्या गोवर्मेंट रूट वाला सही होगा नहीं 74% FDI किनुमती है ओटोमेंटिक रूट से सवचालित रूप से तो यह स्टीटमेंट भी क्या है गलत हो जाता है बट गलत है ठीक है तो देखिए अब हमने इन स्टीटमेंट्स को जेनरली कॉमन सेंसे सॉलक है हमें नहीं हमें नहीं पता था कि हमने पढ़ा है हां एक ब्रह्मोज वाला हमें पता होना चाहिए था वह एक फैक्ट था लेकिन बाकी हम देखे निकास सकते हैं कि पार्च मिस तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा सही है हमारी देखिए तीनों स्टीटमेंट गलत है सिर्फ हमारी जो पहली स्टीटमेंट वही साहिए है तो बी यानिके के वलवन जो हमारा आंसर हो जाएगा एक नेक्स टॉपिक बायो इंजीनियर्ट कॉर्णिया अभी हाली में देख करता थे उन्हें सुर की तवचा से प्राथ कॉलेजन से जो बायों जीनियर्ट कॉर्णिया बनाया है इसका प्रत्यार ओपन किया है और इसका इस्तेमाल भारत और इरान में 20 लोगों की द्रश्टी को सफलता पुर्वक बहाल करने के लिए किया है इन में से दिकांस लोग केर प्रत्यार ओण के वेशााख सोवने का इसमात रिख्रिशन रिक्षा हो जाता है और इक है इस वेशा हहां में प्रत्यार प्रकासिंउ प्रत्या शेलता है निगना फॉर्जा अपना की बन्त्या उतक्त और जीव विज्ञान भोती विज्ञान गर्नीत इंजिनिरिंग के सिध्धान्त है जब आपसे मिल जाते हैं जब मिल वैठते हैं चार यार और फिर वो जीव विज्ञान चिकेसा स्वास्थे देखवाल और अन्य छेत्रों में समस्याओं को हल करने के लिए उनको परिवाष्यत क इंजिनिरिंग को बना रहे हैं कुछ चीज का आपने क्या है कुछ तु किया है बायो मतलब आप जैव चीजों को लेकर कर रहे हैं तो जैसे कुछ उधारन इससफ़स्ट हो जाएगा जैसे कृतिम कूले लगाया जाते है या घुटनिया कोई अन्य ऐसा जॉइंट जब कुछ चीजीटमेंट कर आपको कथम विचार करना है बायो मेडिकल इंजिनिरिंग के संदर में यह कैसा छेतर है जिसमें इंजिनिरिंग वा लाइफ साइंस के सधानतों का क्या है परियोकर मानव और पश्वों के जीवन पर शोध होता है राइट है ऐसा ही है छिक हैं फिर पता लगाने उनका उप्चाल करने के लिए अन्यसाथनों के लावा बायो इंस्ट्रूमेंट्स और वायलेस तक्नीक का भी सारा लिया जाता है तो देखें अमराई जो आप कराते हैं सिटी स्कैन आप जो कराते हैं या फिर आप और भी रोबोटक्स वगारा का जो मेडिकल मे अनुप्रियोक चल रहे हैं साले छीजगे लिए अगेन स्टीटमेंट्स होते हैं जो किसी चीज का उद्देश्य बता रहे हो उसकी डाफिनिशन दे रहे हो वह जनली ठीक होते हैं ठीक है तो यह ठीक है हमारा पुछर कॉन सही है दोनों ठीक है सी हमारा आंसर हो जाएगा स्वास्थी fingerprints ने लांस्ट बीट लांच किया थौ के लसके बादन करकेशन अनावरन किया गया तो पहले दो साल होते है बच्चे की जो फॉर्स्ट ङर होते है उसमें उन के मुख्य बिंदू देख लेते हैं एक तो सरकार ने बताया कि 2014 से अपने बाल मृत्य दर को कम करने के लिए कदम उठाए हैं जिसके वजह से बाल मृत्य दर स्वास्थे के लिए बहुत जादा महतुपूर होते हैं यह जो कार्यकरम में इसको रास्तिय बाल स्वास्थे कार्यकरम के मिशन के साथ जोड़ा गया है जिसमें पहले हजार दिनों के दोरान उत्तर आई देख बाल और केंद्रिया हस्तचेप को जो है विजन किया किया है समर्थन मिलें यह बहुत आवश्यक है पालन 1000 जर्णी इसमें परिवार माता पिता जो देखवाल करने वाले हैं वो स्टर्टिंग के एर में कैसा करें उसके लिए ट्रेनिंग दी जाएगी परिवारों के बुन्यादी जरूरतों को पूरा करने वाले कुछ सोविसेज भी जाएगी पैरेंटिंग अप्लिकेशन तो यह जो अर्ली चाइल्ड होर डवल्लप्मेंट कॉन्क्ले हुई थी इसमें इसको लांच किया गया ताकि जो देखवाल करने वाले हैं उनको विवारिक सलह दी जा सके आपके माधियम से वो चीजों की नॉलिज ले सके कि रोजमर बच्चों की देखवाल को बहतरीन करने के लिए यह दो इनिशेटिव सरकार के द्वारा चलाए गए हैं तो बार मृत्युदर होती क्या है तो देखे बार मृत्युदर जनम और जो पांच वर्ष के आयू की बीच यानि कि आज आपका जनम हुआ है अपसे लेकि पांच सा बच्चों को व्यक्त की जाती है यह देटा है देखिए इन्फेंट मॉटलिटी रेट का 2010 से लेकर 2020 तक का तो आप देखेंगे लगातार क्या है गिर रहा है ठीक है तो इसको ध्यान देखेगा यह वर्ल्ड बैंक का डेटा है ठीक है यह डिफोर कर सकता है हमारा जो इंडि देख लेते हैं क्या कतन है देखिए नीती आयोग द्वारा जारी रास्तिय पोशन रंड नीती का उद्देश्य सबसे कमजोर आयो समूपर केंद्रेत रहते हुए वर्ष 2021 तक सभी परकार के को पोशन को कम करना है फिर यह कह रहा है प्रधान मंत्री मत्रवंदना योजना क 2017 को आकांशी जिलो में गर्बवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के कल्याण है तो शुरू की गई थी अब यह बताईए प्रधान मंत्री मत्रवंदना योजना 2017 आकांशी जिले क्या यह तीनों लाइने जा रही हैं कल हमने पढ़ा था ना आकांशी जिलो के बारे में आपको याद है कि वो कब से शुरू हुए थे अगर आपको याद है तो आप समझेंगे 2017 में यह नहीं हो सकता दूसरा आपको यह पताओ प्रधान मंत्री मत्रवंदना योजना पूरे भारत के लिए शुरू हुई थी ठीक बात है तो यह क्या है यह गलत है फिर यह कह रहा है कि 2004 में नए इनिशर्टे वाया कि खाना पका के गर्म गर्म जो है परोसा जाएगा मिड्री मिल में दिस इस अगें राइट अम्माली यह दूसरा हमारा गलत है तो यह गलत हो जाएगा तो यह पास केवल एक और तीन तीन उप्युक्त में से कोई नहीं यह तो मतलम नहीं बहुत मेंनथ हमारे किया जाती है आपको चीजे समझाने की आपको चीजे याद कराने की तो इसी लिए इन वीडियो को लाइक कीजे शियो कीजिए जादर से जादा और और subscribe कीजिए क्योंकि मेरी टीम को इससे बहुत होशी होती है और जितना जादा आप शियर करेंगे उतनी ज्यादा रीच जो है हम लोगों की बड़ेगी वाच जल्द मिलूंगे एक नहीं करेंट अफिर के वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्का जैहिन धन्यवाद